दोस्तों, आप देख रहे हैं sundar bihar. आज Sunday है और मैं हाजिर हूँ Sunday comment box लेकर के। दोस्तों, मछली के शिकार से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल है जो इस channel पर कमेंट में आता है, हम कोशिश करते हैं उसको उसी दिन जवाब देने के लिए। अगर कोई सवाल ऐसा है जिसको समझाने में ज़्यादा समय चाहिए तो हम उसको कोशिश करते हैं Sunday को comment box में शामिल करने के लिए। अगर कोई सवाल छूट जाता है तो उसको हम अगले Sunday को शामिल करते हैं। दोस्तों, अगर आपके मन में भी कोई सवाल है तो बेहिचक बेझिझक सवाल कीजिए, हम कोशिश करेंगे आपके सवालों को जवाब देने के लिए, ताकि आप भी फ़ायदा उठा लेंगे और हमारे दूसरे व्यूअर हैं उनको भी जानकारी होगा। तो चलिए दोस्तों, आज देखते हैं सबसे पहला कमेंट किन का है। पहला कमेंट है संदीप सोनी की तरफ से। लिखते हैं, सर एक पोखरा है, उसमें fish सर्दी के मौसम में नहीं फंसती है, कैसे पता करें उसमें मछली है या नहीं, और वहाँ कम से कम तीन बीघा में है, उसमें कई तरह की मछली पाली गई थी, अगर है तो कैसे पता करें और कैसे मारे, कौन से चराई से इस्तेमाल करें। देखिए सर, अगर मछली का पता करना चाहते हैं कि कौन से मछली है तो सबसे बेहतरीन है अगर आपके पास मच्छरदानी है या मच्छरदानी के जैसा कोई जाल है तो क्या कीजिए कि चारा बनाइए। इस channel के ऊपर बहुत सारा चारा अपलोड है, कोई भी कार्प fish वाला चारा बनाइए और जाली के अंदर बिल्कुल एक बड़ा सा गोल मोटरी के जैसा यानी पोटली के जैसा बना दीजिए। बांधने बनाने के बाद से आप क्या करेंगे कि एक उसमें कम से कम दो मीटर लंबा डोर बांधिए। बांधने के बाद से डोर के दूसरे तरफ दूसरा एंड पर बड़ा सा एक बैलून में हवा भर करके पानी उसको बांध दीजिए डोर में, यानी एक तरफ बैलून रहेगा दूसरे तरफ चारा रहेगा और उसको पानी में छोड़ दीजिए। अगर मछली है तो आप उसका कमाल देखेंगे, जब तक मछली उस चारा को खा रही है बैलून हिलता रहेगा हिलता रहेगा, इसका मतलब है कि मछली है। लेकिन ध्यान दीजिए, बैलून के साथ एक लंबा डोर बांध के रखिए ताकि जब ज़रूरत पड़े आप बैलून और चारा को बाहर खींच लीजिए। इस तरह से आप पता कर सकते हैं कि पानी के अंदर मछली है या नहीं है। ये बेहतर तरीका है मछली पता करने का। उम्मीद करता हूँ सर इस तरीका को आप आजमाएंगे और शिकार करेंगे। Thank you sir. अगला कमेंट है तेंजीन टी ब्लॉग के तरफ से। ब्लॉग्स लिखते हैं कि sundar bihar जी, जहां हम मछली का शिकार करते हैं वहां स्नैक बहुत ज़्यादा है। ये बोलते हैं कि स्नैक शिकार करने में यानी कि सांप जो है शिकार करने में बहुत परेशान करता है, यानी कभी-कभी हुक में फंस जाता है। तो ये बता रहे हैं कि उसको भगाने का उपाय बताइए। देखिए सर, मैं स्क्रीन पर एक मछली का फ़ोटो दिखाता हूँ और विधि बताऊंगा किस तरह से सांप को भगाना है। तो देखिए, ये स्क्रीन के ऊपर जो मछली दिखाई दे रही है, इस मछली को आप इंतजाम कर लीजिए। यही मछली और क्या करेंगे आप, सरसों का जो तेल होता है, जो राई का तेल कहीं बोला जाता है उसको, वो क्या करेंगे, ड्रॉप से आप इस मछली का मुंह खोलिए और आधा बूंद उस मछली के मुंह के अंदर डाल दीजिए। डालने के बाद से इसको बंद कर दीजिए। इस तरह से अगर पाँच छः मछली के अंदर, मछली के मुंह के अंदर ये सरसों का तेल डाल दीजिए। डालने के बाद से आप उसको, उसका मुंह बंद कर दीजिए और करीब दो तीन घंटा के लिए प्लास्टिक में बंद कर दीजिए। बंद करने के बाद आप क्या करेंगे, जहां शिकार करना चाहते हैं उस एरिया में ये मछली ले जा कर के हर एक मिनट आधा मिनट के बाद बारी बारी से फेंक दीजिए। इससे क्या होगा, एक दिन तो आपको शिकार करने में परेशानी होगा पहले दिन, लेकिन जब इसको सांप निगल-, निगलेगा, इस मछली को खाएगा, तो फिर वो उस एरिया को छोड़ देगा। इतना तेज़ी से वो भागेगा कि दोबारा इधर नहीं आएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्त इस तरीका को आज आप आजमाइए, आजमाने के बाद शिकार कीजिए और शिकार करने के बाद से हमें ज़रूर रिप्लाई कीजिएगा। Thank you sir. अगला कमेंट है संदीप सोनी के तरफ से, बोलते हैं कि सर अगर कई तरह की मछली पाली है तो कौन सी चराई से मारे, जैसे कि रोहू, ग्रास, चाइना, भाकुर, बिग रेड, नैनी है, सर ज़रूर बताइएगा। देखिए सर, इसके लिए एक चारा अपलोड है इस चैनल के ऊपर जिसका टाइटल है hunting many fish with one bait. Sir इस चारा को देखिएगा चैनल, चैनल के ऊपर बिल्कुल येलो कलर का गोल गोल गोली के जैसा बना हुआ है। आप इस चारा को इस्तेमाल कीजिए, इस्तेमाल करके शिकार कीजिए। उम्मीद करता हूं सर इस चारा को शिकार करके आप ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे। Thank you sir. अगला कमेंट है कया राम चौधरी की तरफ से, लिखते हैं कि सुंदर जी ऐसे मछली देखे तो कौन सी चारा यूज़ करें, प्लीज़ बताइए। देखिए सर, ये है pothiya machhli और pothiya machhli के लिए मैं तीन नया तरीका बताता हूँ शिकार करने के लिए। पहला तरीका आपके पास हाजिर है, अगर पका हुआ चावल आपके पास है तो ध्यान दीजिए, पका हुआ चावल ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए, थोड़ा सख्त होना चाहिए। और पका हुआ चावल को बीच से दो टुकड़ा माने तोड़ दीजिए। दो टुकड़ा तोड़ करके आप हुक में लगा करके इसका शिकार कर सकते हैं, बहुत बेहतरीन तरीके से शिकार होता है। दूसरा तरीका है, अगर आपके पास कच्चा मकई है, मकई जो होता है ना भुट्टा, उसका कच्चा वाला दाना है, तो आप क्या कीजिए, चाकू से छोटा-छोटा टुकड़ा उसको काट लीजिए, यानी pothiya machhli के मुंह में घुसने लायक छोटा-छोटा टुकड़ा काट करके उसको हुक में इस्तेमाल कीजिए। अगर कच्चा मकई नहीं है, सूखा हुआ मकई है, तो उसको पानी में आप उगा-, उबाल लीजिए। दस पंद्रह दाना आप उबाल लेंगे तो पूरे दिन आप शिकार कर सकते हैं। तो उसको भी उबालने के बाद से देखिए दोस्त, वो ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए, मतलब ज़्यादा लूज़ नहीं होना चाहिए, थोड़ा टाइट होना चाहिए। उसके बाद से उसको भी चाकू में से काट कर टुकड़ा टुकड़ा करके आप इस्तेमाल कर सकते हैं pothiya machhli के लिए। तीसरा तरीका यह है कि गेहूं के आटा ले लीजिए। गेहूं के आटा लेने के बाद से उसमें अगर एक कप गेहूं का आटा लेते हैं तो उसमें दस बूंद शहद डाल दीजिए। शहद डालने के बाद से आप उसको गूंथ लीजिए, गूंथ करके उसको शिकार कीजिए। तो ये तीन तरीका है pothiya machhli के लिए। pothiya machhli shikar करने के लिए ये pothiya machhli भी आएगी और चेलवा मछली भी आएगी। pothiya machhli shikar करने के लिए कम से कम दस चारा का आइडिया हमारे पास है। हम यहाँ पर शॉर्ट में आपको तीन तरीका बताए हैं। कभी हम फुर्सत में इस पर हम दस तरीका चारा का बताएंगे और प्रैक्टिकल उसको हुक में लगा के दिखाएंगे। दोस्तों pothiya machhli shikar करने के लिए ये बेहतर तरीका है। उम्मीद करता हूँ सर आप शिकार करके हमें ज़रूर रिप्लाई कीजिएगा। Thank you sir. अगला कमेंट है सिराज अंसारी की तरफ से, लिखते हैं कि ऐसा चारा बताओ कि ठंड के दिनों में रोहू, कतला, नैनी, ग्रास जैसे मछली का शिकार कर सके, नदी रिवर में गुच्छा या सिंगल कांटा में, और कांटा कैसा होना चाहिए। देखिए सर, कांटा आप छः नंबर या आठ नंबर इस्तेमाल कर सकते हैं। रहा बात चारा का, सर्दी के मौसम में आप शिकार करना चाहते हैं तो अभी कुछ दिन पहले मैं एक चारा अपलोड किया था, सर्दी के मौसम के लिए बेहतरीन चारा है, आप उसको हमारे channel पर देखिए और उम्मीद करता हूँ सर शिकार करने के बाद हमें ज़रूर रिप्लाई करेंगे। Thank you sir. अगला कमेंट है देवादीश दास के तरफ से, लिखते हैं सुंदर भाई thanks, दो स्नैक हेड पकड़ा। Thank you sir, मैं आपको भी thank you बोलूँगा, आपने शिकार किया, शिकार करने के बाद हमें रिप्लाई किया। स्नैक हेड इन्होंने ज़रूर बड़ा वाला पकड़ा होगा, तभी खुशी से इन्होंने कमेंट करके हमें बताया है। दोस्तों आप भी इस video को देखिए, इस चारा को जो चारा मैं बताया था ये स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है। इस तरीका से आप भी शिकार करिए, शिकार मिलेगा तो ज़रूर दोस्तों हमें कमेंट करके बताइएगा। Thank you. अगला कमेंट है एमडी रईस की तरफ से, लिखते हैं कि आप लाइव video क्यों नहीं दिखाते हो, बस चारा बना के बाय बाय, और गुस्सा वाला इन्होंने इस्तेमाल किया है। देखिए दोस्त, हम लाइव चारा दिखाते हैं, शिकार करने का भी बहुत सारा लाइव video इस channel के ऊपर अपलोड है। अभी कल या परसों आप देखेंगे हमारे video में एक लाइव चारा हमने अपलोड किया था, चारा पानी में डाला है हमने और कितना तेज़ी से मछली उसको खा रही है, सब बिल्कुल लग रहा है मछली जैसे पागल हो गई है सब। उम्मीद करता हूँ सर इस तरह का video आप देखेंगे हमारे channel के ऊपर। Thank you sir. अगला कमेंट है सोचन भारद्वाज की तरफ से, लिखते हैं कि सर मैं कई बार आपको मैसेज किया हूं लेकिन आप जवाब नहीं देते हैं। मेरा कहने का मतलब है कि ज़्यादा मछली तालाब में कैसे रोका जाए। देखिए सर, मैं आपका एक और कमेंट पढ़ा था, आपने पूछा है कि नदी से तालाब कनेक्ट हो जाता है पानी ज़्यादा बढ़ने पर, तो मछली को तालाब में कैसे रोका जाए। देखिए सर, उसके लिए एक बेहतरीन उपाय है, जब पानी कम होता है या तालाब सूख जाता है या पानी जब बढ़ने लगता है तो अलग-अलग तरीका अपनाते हैं। अगर पानी सूख गया है तो क्या करें, आप गेहूं या मकई का जो होता है उसको दरिया बना लीजिए, यानी कि छोटा-छोटा पीस कर टुकड़ा बना लीजिए और जब ज़मीन सूखा रहता है आप तालाब के अंदर जाके छींट दीजिए। अगर तालाब में पानी है और आपको लग रहा है कि नदी से पानी बढ़ कर के तालाब के तरफ जाएगा तो तालाब में मछली रोकना है, तो पानी बढ़ने से पहले आप क्या करेंगे, यही तरीका अपनाएंगे। लेकिन ये इसमें क्या करेंगे, आप कम से कम दो चम्मच शहद मिला लेंगे, यानी एक किलो जो दरिया आप बना रहे हैं उसमें एक चम्मच शहद मिला लेंगे और क्या करेंगे, उसको हाथ से मसल करके बढ़िया बना लेंगे और पानी में इसको छींट देंगे। यानी कि आपको अंदाज़ा हो जाए कि कल पानी बढ़ने वाला है या बारिश होने का संभावना है तो आप एक किलो ऐसे करके छींट देंगे। यानी जब तक पानी नहीं बढ़ रहा है आप रोज़ रोज़ आधा किलो, एक किलो, सौ ग्राम, ढाई सौ ग्राम अपने हिसाब से, अपने सुविधा के हिसाब से आप इसको डालिए। डाल करके इसको छींट लीजिए और छींटने के बाद से आप क्या करेंगे, जब पानी बढ़ जाएगा, अगर जाना का जाने के लिए वहाँ संभव है तो बीच बीच में हफ्ता में एक दो बार ऐसे छींटते रहिए। इस तरह से जब पानी कम होगा, मछली को चारा मिलता रहेगा तो मछली कहीं नहीं जाएगी, उसी तालाब में रुकेगी। उम्मीद करता हूँ सर ये तरीका आप आजमाएंगे। Thank you sir. अगला कमेंट है खालिद अमीन की तरफ से, लिखते हैं बहुत बहुत शुक्रिया, आज की वीडियो मेरे बहुत काम की है, आपने तो टेंशन ही ख़त्म कर दिया, वेरी गुड। देखिए सर, हम कोशिश करते हैं हर चीज़ का निदान निकालने के लिए। थोड़ा वीडियो अपलोड करने में हमें लेट हो सकता है, लेकिन हम हर मछली हर चारा के बारे में वीडियो डालेंगे।
अगला कमेंट है परवीन लयाल की तरफ से, लिखते हैं कि very nice and useful video. भाई बहुत बहुत धन्यवाद, हमें आज तक घोंघा नहीं मिला है। देखिए दोस्तों, मैं घोंघा कैसे तलाशे इसके बारे में एक वीडियो बनाया था, उसी के ऊपर परवीन साहब ने कमेंट किया है। दोस्तों आप भी इस channel के ऊपर जाएं और इस video को देखें। अगर आप भोजन के रूप में इस्तेमाल करना चाहते हैं और घोंघा आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है या मछली के शिकार के लिए आप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इस video को देखिए और फ़ायदा उठाएं। ओके दोस्तों, video काफ़ी लंबा हो रहा है, मैं अब आपसे अनुमति चाहूँगा। Sundar Bihar देखने के लिए शुक्रिया। Thank you दोस्तों।